कैसे हो विद्यार्थी मित्रों? मैं kinjal patel फ्रॉम Ashwamegh Vidyalaya. विद्यार्थी मित्रों, गए वीडियो में हमने कक्षा चार के हिंदी विषय में चतुर चूहा कहानी के वर्कबुक के अंदर कुछ प्रश्न किए थे। अब आज हम उसके आगे के प्रश्न करेंगे। हमने प्रश्न नंबर छह के अंदर एक से पांच प्रश्न किए थे। अब आगे के, आगे का जो छठा प्रश्न है वहां से हम देखेंगे। छठा प्रश्न है, कसीदाकार क्या सुनकर घबराया? तो इसका आंसर आएगा, कसीदाकार चूहे की कचहरी जाने और सिपाही को बुलाने की बात सुनकर घबरा गया। सातवां प्रश्न है, कसीदाकार क्या करता है? तो इसका आंसर आएगा, कसीदाकार कपड़ों पर कसीदा काटता है। आठवां प्रश्न है, चूहा कब खुश हुआ? तो इसका आंसर आएगा, कसीदाकार द्वारा टोपी पर कसीदा काढ़ने पर चूहा खुश हुआ। ठीक है, अभी आगे का प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, निम्नलिखित शब्दों से वाक्य बनाइए। यहाँ आपको शब्द दिए गए हैं, उसके आधार पर आपको वाक्य बनाना है, बनाने उस, उस शब्द का उपयोग करके आपको वाक्य बनाने हैं। ठीक है, तो पहला शब्द है चूहा, तो उससे वाक्य बनेगा चूहा बिल में रहता है, या तो फिर चूहा बिल्ली से डरता है। ऐसे भी आप वाक्य बना सकते हैं। ठीक है, दूसरा है दुकान, तो उससे वाक्य बनाया है मैंने, दुकान में कई चीजें मिलती है। तीसरा है सिपाही, तो सिपाही थाने में रहता है। चौथा है दर्जी, दर्जी कपड़े सीता है। पांचवा है कशीदाकार, तो उससे वाक्य बनेगा कसीदाकार ने चूहे को कचहरी में जाने से रोका। ठीक है, इस प्रकार वाक्य हम बनाएंगे। बी आठवां है समझिए और लिखिए। हमें उदाहरण के तौर पर हमें दिया गया है। ठीक है, कशीदा का तो उससे शब्द बनाया है कसीदा, सॉरी कसीदा, तो उससे वाक्य बनाया है कशीदाकार शब्द बनाया है। तो उसी प्रकार हमें गीत शब्द दिया गया है, तो उससे क्या बनेगा, गीतकार बनेगा शब्द। दूसरा है शिल्प, तो उससे शब्द बनेगा शिल्पकार। तीसरा शब्द है चित्र, तो उससे शब्द बनेगा चित्रकार। चौथा है मूर्ति, तो उससे शब्द बनेगा मूर्तिकार। ठीक है, तो इस प्रकार आपको भी ये शब्द बनाने हैं। नौवा है समझिए और लिखिए।
तो यहाँ पर उदाहरण है मारना तो उसका है मारूँगा। पहला है करना तो उससे क्या बनेगा? करूँगा। करना का करूँगा। जाना का जाऊँगा। देखना का देखूँगा और बुलाना का बुलाऊँगा। ठीक है, करना का करूँगा, जाना का जाऊँगा, देखना का देखूँगा और बुलाना का बुलाऊँगा। ठीक है, इस प्रकार शब्द आपको बनाने हैं। आगे है दसवां प्रश्न, पढ़िए और लिखिए। यहाँ पर आपको पंक्ति दी गई है, उसे पढ़ना है और आपको यहाँ पे उसे दोबारा लिखना है। पंक्ति क्या है? तो कचहरी में जाऊँगा, सिपाही को बुलाऊँगा, तुझे खूब पिटवाऊँगा और तमाशा देखूँगा। ठीक है तो इस प्रकार आपको बनाना, लिखना है, बराबर? यही पंक्तियाँ। ग्यारहवा प्रश्न है, चूहा अगर इनकी दुकानों पर जाता तो क्या कहता? लिखिए। हमने देखा कि चूहा जो है वह दर्जी की दुकान पर जाकर उसके लिए टोपी सीने को कहता है और कसीदेकार की दुकान पर जाकर कसीदा काटने के लिए कहता है। तो उसी प्रकार अगर वह दूसरी दुकानों पर जाता तो वो क्या कहता? उसके बारे में हमें यहाँ पे लिखना है। जैसे कि वह कपड़े धोने वाले की दुकान पर जाता, कपड़े धोने वाले के पास जाता तो वह क्या कहता? तो कपड़े धोने वाले के पास जाकर वह क्या कहता कि मेरे कपड़े धोने को, वह कपड़े धोने को कहता। कपड़े आ, कपड़ा धोने वाले को क्या कहता कि मेरे कपड़े धो दे, ऐसा वह कहता। दूसरा है प्रेस, यानी कि इस्त्री करने वाला। उसके पास जाता तो क्या कहता? कपड़े को प्रेस, यानी कि इस्त्री करने को वह कहता। तीसरा है कलफ लगाने वाला, तो उसको वह कपड़े में कलाफ लगाने को कहता। ठीक है, तो इस प्रकार वह अलग अलग जगहों पर जाकर, मतलब जिसका जो काम है वह करने के लिए वह कहता। ठीक है, अभी बारहवा बारहवा प्रश्न है, अगर दर्जी और कसीदाकार चूहे की धमकी से नहीं डरती तो चूहा क्या करता? लिखिए। तो इसका आंसर आएगा कि अगर दर्जी और कसीदाकार चूहे की बात से नहीं डरती तो वह सचमुच सिपाही को बुला लाता। अगर दर्जी और कसीदाकार चूहे की बात से नहीं डरते तो चूहा क्या करता? सिपाही कचहरी जाकर सिपाही को सचमुच बुला लाता और उनसे सजा दिलवाता उन लोगों को। आगे है, चित्र देखकर पाँच वाक्य लिखिए। यहाँ पर हमें एक चित्र दिया गया है। यह जो चित्र है वह विद्यालय का चित्र है। ठीक है, उस विद्यालय में यहाँ पर हम देख सकते हैं कि रास्ते के दोनों ओर बगीचे हैं, गार्डन है और उन गार्डन में कई तरह के चीज़ें खेलने के लिए रखी गई है और उन चीज़ों से बच्चे खेल रहे हैं। और रास्ते पर भी बच्चे जो है वह जा रहे हैं। कई बच्चे बगीचे में बैठकर पढ़ रहे हैं, ठीक है। और बगीचे में पेड़ भी है, पेड़ पौधे भी है और बगीचे में हरी घास भी उगी हुई है। तो उसी के आधार पर यहाँ पर हम वाक्य लिखेंगे। यह विद्यालय है। विद्यालय में चौदह कमरे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर विद्यालय के चौदह कमरे हैं, ठीक है। विद्यालय के सामने एक रास्ता है। रास्ते की दोनों तरफ़ बगीचा है। बगीचे में दो पेड़ है। रास्ते की एक ओर फिसल पट्टी है, दूसरी ओर झूला है। झूले में बच्चे झूल रहे हैं। दो लड़के फुटबॉल खेल रहे हैं। एक लड़का पढ़ रहा है। यह सुंदर विद्यालय है। ठीक है। तो इस प्रकार हमने यहाँ पर चित्र के आधार पर उस पाँच से छह वाक्य लिखे हैं। आपको भी ये सारे जो प्रश्न हैं वो आपकी वर्कबुक के अंदर आपको लिखना है। ठीक है। तो इस प्रकार यहाँ पर हमारा जो चैप्टर एट चतुर चूहा के जो वर्कबुक के प्रश्न थे वो यहाँ पर हमारे खत्म होते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम आगे का अभ्यास करेंगे। Thank you.